जय मसीह की सभी भाई और बहनों को मैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से आप सभी का स्वागत करती हूँ और आप सभी के साथ प्रभु के चरणों में जाती हूँ और प्रार्थना करती हूँ कि हम जो कुछ भी सीखें और जो कुछ भी आज पढ़ें उसको अपने हृदय में और अपने मनों में उतारें और साथ ही साथ अपने जीवनों में भी उसको उतारें। तो प्रभु के नाम को इज़्ज़त और जलाल देते हुए मैं आज रोमियो की पत्री उसके एक अध्याय का सोलहवां और सतारहवां वचन आपके लिए पढ़ने जा रही हूँ। रोमियो की अध्याय एक का सोलह वचन कहता है, क्योंकि मैं सुसमाचार से नहीं लजाता, इसीलिए कि वह हर एक विश्वास करने वाले के लिए पहले तो यहूदी फिर यूनानी के लिए उद्धार के निमित्त परमेश्वर की सामर्थ्य है। तो जिस तरह से आज वचन में हम देख रहे हैं, हम सुसमाचार के विषय में सम, समझने और पढ़ने जा रहे हैं। तो सच में सुसमाचार कितना ही सुहावना है। तो अध्याय एक के सोलहवें वचन के अनुसार पौलुस कहता है, जिसने कि ये रोमियो की पत्री लिखी है, प्रभु का दास पौलुस कहता है कि मैं सुसमाचार के विषय में कभी भी नहीं लजाता हूँ, और उसके ना लजाने का कारण भी वो इसमें ही बता रहा है। वो कहता है कि सुसमाचार उद्धार के निमित्त परमेश्वर की सामर्थ को दर्शाता है। तो यहाँ पे हम एक अनोखी बात इस वर्स में देख सकते हैं, वो ये है कि सुसमाचार उद्धार दिलाता है। और जो सुसमाचार है वो कैसे उद्धार दिलाता है, वो परमेश्वर की सामर्थ को यहाँ पे बताता है कि सुसमाचार के द्वारा ही परमेश्वर उद्धार दिलाता है। और जो सुसमाचार वो सभी के लिए है, यहूदी के लिए भी है और यूनानी के लिए भी है। सिर्फ एक ही कंडीशन है, वो ये है कि वो हर एक वो इंसान जो उस पर भरोसा करता है, जो उस पर विश्वास करता है, उसी को ही परमेश्वर उद्धार देता है। और इसके द्वारा, सुसमाचार के द्वारा परमेश्वर की सामर्थ प्रकट होती है। तो कितनी ही अनोखी और कितनी ही मनभावनी बात है ये कि जो सुसमाचार है वह परमेश्वर की सामर्थ को प्रकट करता है, क्योंकि सुसमाचार के द्वारा ही परमेश्वर उद्धार दिलाता है, जिससे उसकी सामर्थ प्रकट होती है। तो हम दूसरा पॉइंट देख सकते हैं अध्याय एक की सतारहवीं आयत में, जो कि कहती है, क्योंकि उसमें परमेश्वर की धार्मिकता विश्वास से और विश्वास के लिए प्रकट होती है, जैसा लिखा है, विश्वास से धर्मी जन जीवित रहेगा। विश्वास से ही धर्मी जन जीवित रहेगा।
यह ये जो एक आयत है, ये रोमियो की पुस्तक की, रोमियो की पत्री की एक, जिसको कह सकते हैं एक बेसिक आयत है, क्योंकि विश्वास से ही धर्मी जन जीवित रहता है। तो इसमें हम देख सकते हैं जो एक जो पॉइंट निकल कर आता है वो यह है कि सुसमाचार से परमेश्वर की धार्मिकता सिद्ध होती है। सुसमाचार से परमेश्वर कैसे धर्मी प्रकट होता है? जो सुसमाचार से परमेश्वर इंसानों के ऊपर, मनुष्यों के ऊपर धर्मी कैसे प्रकट होता है? तो सुसमाचार से परमेश्वर धर्मी इस तरह से प्रकट होगा, जब भी कोई मनुष्य उस पर विश्वास करेगा, उसके सुसमाचार पर विश्वास करेगा, उसके लिए परमेश्वर की धार्मिकता ज़रूर प्रकट होगी। वो ज़रूर इस बात को समझेगा कि परमेश्वर कितना धर्मी है। सच में परमेश्वर इतना धर्मी है कि वो हमारे लिए क्रूस पर चढ़ा और क्रूस पर चढ़ने के बाद उसने हमारे सारे पापों के लिए अपने ऊपर ढोया। उसने कितना दुख और तकलीफ सही, उसके बाद जब वो मर गया, वो तीसरे दिन जीवित भी हो गया। और यही एक सुसमाचार है हम सभी के लिए। और इसी सुसमाचार के द्वारा नंबर एक, सुसमाचार उद्धार दिलाता है। नंबर दो, सुसमाचार से परमेश्वर की धार्मिकता प्रकट होती है। और हम रोमियो की पत्री में ही उसके दस अध्याय के पंद्रहवा वचन भी देख सकते हैं। उनके पाँव क्या ही सुहावने हैं जो अच्छी बातों का सुसमाचार सुनाते हैं। और हमारे लिए इस बात से बढ़कर कि परमेश्वर हमारे लिए मारा गया, क्रूस पर चढ़ाया गया, उसने अपना कतरा कतरा लहू बहाया, अपने शरीर को तोड़ा और तीसरे दिन वो जीवित भी हो हो चुका। इससे बढ़कर क्या ही सुसमाचार है। तो और रोमियो की पत्री अध्याय एक की आयत सोलह और सतारह से यही तीन बातें सामने आती हैं। नंबर एक, इस सुसमाचार से कि प्रभु यीशु मसीह हमारे पापों के लिए क्रूस पर चढ़ाए गए, मारे गए, गाड़े गए और तीसरे दिन जी भी उठे। इस सुसमाचार पर विश्वास करने वाला हर एक व्यक्ति उद्धार पाएगा और वो उद्धार सिर्फ और सिर्फ सच्चे परमेश्वर की सामर्थ्य है और सच्चा परमेश्वर सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीहा है, क्योंकि वो ही हमारे पापों के लिए क्रूस पर चढ़ाया गया। और नंबर दो, सुसमाचार पर विश्वास करने वाले हर एक व्यक्ति को परमेश्वर की धार्मिकता प्राप्त होगी। और परमेश्वर धर्मी है क्योंकि उसने अपना इकलौता पुत्र हमारे गुनाहों के लिए दे दिया। और नंबर तीन, इस सुसमाचार पर विश्वास करने वाला हर एक व्यक्ति धर्मी है और धर्मी जन सिर्फ और सिर्फ विश्वास से जीवित रहेगा। और व्यक्ति धर्मी कैसे बना है? क्योंकि प्रभु यीशु मसीह हमारे पापों के लिए क्रूस पर चढ़ाए गए और तीसरे दिन जी भी उठे और ये उसकी धार्मिकता थी और उसके क्रूस पर चढ़ाए जाने के द्वारा ही हम धर्मी ठहरे हैं। तो मैं आशा करती हूँ और विश्वास करती हूँ कि आप भी पौलुस की तरह सुसमाचार को फैलाने से बिल्कुल लज्जित नहीं होंगे, बल्कि गर्व के साथ सुसमाचार फैलाएंगे। और मैं आशा और विश्वास करती हूँ कि आपको इन दो आयतों के द्वारा परमेश्वर ने आपसे बातचीत करी है। तो मैं प्रार्थना करती हूँ कि परमेश्वर का अनुग्रह आपके साथ रहे और आप इसी तरह परमेश्वर में बढ़ते रहे। और मैं परमेश्वर का अनुग्रह आपके लिए मांगती हूँ, आपको ब्लेसेड ठहराती हूँ। तो जय मसीह की।